की इस वीडियो तो चलिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि SBI का RTGS या NEFT form को कैसे फिलअप करेंगे। तो चलिए वीडियो पे बने रहना है, वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखना है ताकि सारा चीज़ आपको क्लियर हो जाए। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग समझ लेते हैं कि NEFT या RTGS होता क्या है। तो NEFT क्या होता है कि अगर आपको 2 लाख तक पैसा किसी दूसरे अकाउंट में ट्रांसफ़र करना है तो NEFT आप पे आपको टिक करना है। अगर आपको 2 लाख से अधिक पैसा को ट्रांसफ़र करना है तो RTGS वाले ऑप्शन पे यहाँ पे आपको टिक करना है। तो NEFT और RTGS में आपको समझ में आ गया होगा। इसके बाद यहाँ पे यह जो फॉर्म है, यह पर फॉर्म दो पार्ट में भरा जाएगा। एक आपको बैंक प्रूफ के लिए ले लेगी और एक आपको बैंक दे देगी प्रूफ के लिए। तो यहाँ पे सबसे पहले जिस तारीख को आप इस फॉर्म को फिलअप कर रहे होंगे उस तारीख का यहाँ पे डेट दे देना है। इसके बाद यहाँ पे ब्रांच कोड, जो भी आपके ब्रांच का कोड होगा उस ब्रांच का यहाँ पे कोड दे दीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे जो यहाँ पे ब्रांच नेम दे देना है, जो भी आपका ब्रांच नेम होगा जहाँ पे आपका अकाउंट होगा। इसके बाद यहाँ पे आप कितना रुपया यहाँ पे RTGS या NEFT कर रहे हैं, तो अगर आप NEFT कर रहे हैं तो इस पर टिक कीजिएगा और कितना रुपया का कर रहे हैं, जो भी यहाँ पे कर रहे हैं 10,000, 20,000, 1 लाख, 2 लाख, जितना का भी कर रहे हैं यहाँ पे NEFT, यहाँ पे आपको अमाउंट को लिख देना है। इसके बाद यहाँ पे जो भी आपका अकाउंट होगा, जो भी आपका अकाउंट होगा उस अकाउंट नंबर को यहाँ पे लिख दीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे जो है वर्ड में जो यहाँ पे 10,000 हमने लिख यहाँ पे डिजिट में लिखे हैं, यहाँ पे आपको वर्ड में लिख देना है, शब्द में लिख देना है। हिंदी इंग्लिश आप लिख सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। इसके बाद अगर आप चेक के द्वारा यहाँ पे RTGS या NEFT कर रहे हैं तो चेक नंबर देना है और चेक नंबर यहाँ पे उसका डेट भी देना है। तो अगर चेक के द्वारा कर रहे हैं तो यहाँ पे नंबर उसका डेट देना है, अन्यथा इस कॉलम को ऐसे ही छोड़ देना है। इसके बाद आते हैं ये नेम ऑफ the beneficiary, मतलब जो किसी दूसरे अकाउंट, मतलब जिसके अकाउंट में पैसा को आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं उनका यहाँ पे नेम हो, होगा और उनका यहाँ पे ब्रांच नेम, जो भी उनका ब्रांच नेम होगा और कौन सा बैंक में यहाँ पे ट्रांसफ़र कर रहे हैं उनका यहाँ पे डिटेल्स यहाँ पे भर-, भरिएगा। इसके बाद यहाँ पे IFSC code भी दे देना है। इसके बाद यहाँ पे बेनिफिशियल का अकाउंट नंबर, जो भी मतलब जिनके अकाउंट में आप पैसा को ट्रांसफ़र कर रहे हैं उनका यहाँ पे अकाउंट नंबर यहाँ पे दे देना है और उनका यहाँ पे नेम दे देना है, सारा डिटेल्स उन्हीं का यहाँ पे फिलअप करना है। इसके बाद यहाँ पे अमाउंट, अमाउंट यहाँ पे फिर से वही यहाँ पे फिगर में लिख देना है, जो भी अमाउंट होगा टेन थाउजेंड रुपये ओनली। इसके बाद यहाँ पे अमाउंट इन फिगर जो भी यहाँ पे वर्ड में लिख देना है। इसके बाद यहाँ पे कुछ चार्जेस यहाँ पे बैंक के द्वारा कटता है, 50,000, 1 लाख, 10,000, 20,000, जो भी यहाँ पे चार्जेस आप एक बार गूगल पे देख लीजिएगा। तो यहाँ पे मेरा 10,000 का टू पॉइंट थ्री सिक्स मतलब दो रुपये छत्तीस पैसा यहाँ पे कटता है 10,000 का, तो हमने यहाँ पे लिख दिया टोटल यहाँ पे अमाउंट यहाँ पे लिख दिया है। इसके बाद यहाँ पे नेम ऑफ अप्लीकेंट, यहाँ पे अब आप अपना नाम लिखिएगा, यहाँ पे आप अपना नाम लिखिएगा। इसके बाद यहाँ पे जो भी आपका एड्रेस होगा एड्रेस को यहाँ पे लिख दीजिएगा, मोबाइल नंबर दे दीजिएगा और इसके बाद यहाँ पे आपको सिग्नेचर कर देना है, आप सिग्नेचर कर दीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे सेम प्रोसेस इस वाले कॉलम में भी है। यहाँ पे आपका ब्रांच नेम दे देना है, आप अपना ब्रांच नेम दीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे डेट यहाँ पे लिख दीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे जितना अमाउंट यहाँ पे आप आर टी जी एस या एन ई एफ टी कर रहे हैं उस अमाउंट को लिख देना है। और यहाँ पे यहाँ पे चेक के द्वारा कर रहे हैं तो चेक नंबर लिखना है। इसके बाद यहाँ पे ए, आप जिनके अकाउंट में यहाँ पे पैसा को ट्रांसफ़र कर रहे हैं उनका मतलब बेनिफिशियर का यहाँ पे नेम दे देना है। तो यहाँ पे उनका नेम दे दीजिएगा। इसके बाद उनका अकाउंट नंबर दे दीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे उनका I F C code और बेनिफिशियर का बैंक और ब्रांच यहाँ पे उनका लिख देना है। इसके बाद यहाँ पे अमाउंट, कितना अमाउंट यहाँ पे आप बेनिफिशियर को दे रहे हैं, यहाँ पे अमाउंट लिखना है, बैंक का चार्जेस लिखना है और टोटल यहाँ पे चार्जेस यहाँ पे लिख देना है जो भी हो। इसके बाद यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना है, बाकी जो है आपको बैंक में दे देना है और सारा जो है प्रोसेस आपको बैंक करेगा और वहाँ से आपका पैसा को ट्रांसफ़र होगा। तो अगर इस वीडियो को देखने के बाद आपको थोड़ा सा हेल्प मिला हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो पसंद आने पर एक लाइक कीजिएगा। चलिए तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। तब तक के लिए।